Hello Everyone Aaj ke is video Me hm baat krne wale hain KeraboostTablet ke bare me, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बालों से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बालों में थिकनेस आ जाती है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ने की समस्या होती है। इसके अलावा भी इसे और भी बहुत से कंडीशनों में यूज़ किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं KeraboostTablet के फ़ायदे, नुकसान, इसमें कॉम्बिनेशन है, उनके क्या काम है, क्या डोज है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं KeraboostTablet, जो कि ग्लो डर्मा कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन 10 टैबलेट की पैकिंग में 160 से 170 रुपये की प्राइस में बहुत ही आसानी से आपको अवेलेबल हो जाता है। KeraboostTablet में आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं, जैसे कि biotin, calcium pantothenate, copper, manganese, selenium, zinc, folic acid और एन एसिटाइल सिस्टेन। अब बात करते हैं इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। तो पहला कॉम्बिनेशन है जो कि बायोटिन, इसे खास तौर पे हेयर फॉल की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। बायोटिन की कमी होने के कारण काफ़ी तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। बायोटिन एक तरीके का काफ़ी अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। इसके साथ ही साथ यह हेयर हेल्थ सप्लीमेंट के तौर पे भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है बायोटिन को, जो कि बालों से जुड़ी समस्या होती है, जैसे कि बालों का बहुत ज़्यादा झड़ने की समस्या होती है, बालों में थिकनेस आ जाता है, बालों के बहुत ज़्यादा रूट्स कमज़ोर हो जाते हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इसे फॉलिकल्स को रिपेयर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बालों में स्ट्रेंथ लाने का काम करता है। बहुत ज़्यादा थिकनेस होती है तो उनको यह थिकनेस की समस्या को इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हेयर फॉल को रोकने में काफ़ी कारगर होता है। कैल्शियम पैंथोनेट, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हड्डियों से जुड़-, जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए काफ़ी कारगर होता है। दांत और हड्डियों से जुड़ी समस्या में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ जो कॉपर है इसमें यह आयरन एब्जॉर्प्शन करने में काफ़ी कारगर होता है। आरबीसी काउंट को बढ़ाने का काम करता है, हेल्दी बोन्स बनाए रखता है। इसके साथ ही साथ इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करता है। इसके अलावा मैग्नीज़ है जो कि हड्डियों को मजबूत करता है और यह मैग्नीज़ जो कि काफ़ी अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है। इसके साथ ही साथ मांसपेशियों और नसों की कमजोरी को भी दूर करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ एनर्जी को मेंटेन रखने का काम करता है। इसके अलावा जो इसमें अगला कॉम्बिनेशन है सिलेनियम। सिलेनियम जो कि एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है जो कि हार्ट के डिसीज़ में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, मेंटल डिसीज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यह त्वचा से जुड़ी समस्याओं को क्योर करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ जिंक है जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा स्किन को हेल्दी बनाए रखने के लिए और इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फॉलिक एसिड जो कि शारीरिक कमजोरी, खून की कमी को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एन एसिटाइल सिस्टेन और बायोटिन जो कि दोनों ही कॉम्बिनेशन मिल करके बालों से जुड़ी समस्या को कम करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। इसके साथ ही साथ त्वचा का टेक्सचर्स को भी इम्प्रूव करने का काम करती हैं। नाखूनों का टूटने की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी यूज़ किया जाता है।
इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल बालों की झड़ने की समस्या, त्वचा को किसी प्रकार की कोई एलर्जी होती है तो उन सभी को क्योर करने के लिए इसके अलावा भी और भी मल्टीपल कंडीशनों में इस्तेमाल किया जा सकता है। पर यह इसमें बायोटिन है और एन एसिटाइल सिस्टेन है जो कि काफ़ी अच्छा होता है बालों की झड़ने की समस्या को कम करने के लिए। यह बालों को स्ट्रेंथ, फॉलिकल्स को रिपेयर करता है। इसके अलावा हेयर फॉल की समस्या को कम करने में काफ़ी कारगर होता है। बात करें इस दवा का क्या डोज है तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन किस पर्पज़ में ले रहे हैं, इन सभी पे डिपेंड करता है। नॉर्मली इस टैबलेट का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ एक इस्तेमाल किया जाता है, रात को सोते वक्त आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर की सलाह और रेख देख के बाद आप इसे डोज का कन्फर्मेशन कर सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लीजिए। बात करें नुकसान की तो सूट ना करने पर त्वचा में लालीपन, पेट में दर्द, मुंह का सूखना, बहुत ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना, कमजोरी महसूस होना। किसे नहीं लेना है? Pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है या आप किसी भी प्रकार के कोई पेशेंट हैं तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख में ही करें। तो यही था KeraboostTablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया जाएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.